क्या आप लोगों को भी जानना है कि जो हमारी वेब ऐप और मोबाइल एप्लीकेशंस होती है उसमें हम कैरोजल्स या कुछ ऐसे कार्ड्स बनाते हैं स्लाइडर के तौर पे, उसको हम एनिमेट स्मूथली कैसे करवा सकते हैं in Figma. So hello guys, welcome back to Theuichamp and आज हम कुछ ऐसी ही ट्रिक पे बात करने वाले हैं कि आप इजीली अपने figma में कैरोजल्स को एनिमेट करवा सकते हैं। So let's get started. So यहाँ पे मैंने ऑलरेडी Carousel Animation करके एक फाइल लेके रखा हुआ है। नाउ हमें क्या करना है कि मैं एक मोबाइल एप्लीकेशन की स्क्रीन ले लेता हूँ और उसको रीनेम कर देता हूँ वन एज वन, राइट। अभी मैं सेम एक रेक्टेंगल ले लेता हूँ सेम साइज का। क्यों? क्योंकि हमें आ, ऐसी इमेज डालनी है आ, उसमें जो हमारी स्क्रीन साइज है। सो, उसको हम कैरोजल की तरह एनिमेट करवा सकते हैं। Let suppose हम वॉलपेपर के लिए कर लेते हैं जो हमारे मोबाइल एप्लीकेशन और iOS 16 में आप जो देख रहे हैं ऐसा कुछ कि आप जैसे ही प्रेस करेंगे और ड्रैग करेंगे आपके साथ पॉप आउट होके वो सेट हो जाएगा। सो let suppose मैं इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ क्योंकि हमारे पास मल्टीपल वॉलपेपर्स हो सकते हैं। मैंने चार बार इसको फ्रेम रेक्टेंगल को ले लिया। Now coming to the plugins and I will select Unsplash. Unsplash में जाके मैं अभी के लिए मिनिमल डाल देता हूँ और let's see that कौन से वॉलपेपर आते। Okay, this is not good for now, let me just change it again. Okay right, so हमारे पास चार तरह के वॉलपेपर आ गए। मैं इसको ग्रुप कर देता हूँ ताकि जो हमारा एक ग्रुप है उसको हम drag and draw, drag out और ड्रैग इन करवा सकते हैं और पॉप आउट और पॉप इन करवा सकते हैं, राइट। सो इसको ग्रुप करता हूँ और इसके अंदर जो हमारा मेन फ्रेम है उसके, उसके अंदर लाके उसको सेंटर अलाइन जो हमारा पहला वॉलपेपर है वो रख, लाके रख देता हूँ, राइट। सो ये तो हो गया हमारा पहला frame. Now coming to the next point, हमारा दूसरा फ्रेम, इसको हम छोटा कर लेंगे ताकि जो हमारी साइज है वो हम ड्रैग आउट कर सकें, राइट। सो ये हो गया हमारा कुछ दूसरा फ्रेम, पर हमें चाहिए दूसरा वाला वॉलपेपर, राइट। सो मैंने ये दूसरा वाला वॉलपेपर के लिए एक सिलेक्शन, एक सॉरी स्टेट बना लिया कि हम जैसे इस वॉलपेपर वॉलपेपर सो जैसे ही हम इस वॉलपेपर को ड्रैग करेंगे ये स्क्रीन आएगी, उसके बाद जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो वो पॉप पॉप इन होके सिलेक्ट हो जाएगा, right. So coming to the next point again, इसको सिलेक्ट करके हम एज टू एज करवा देंगे और यहाँ पे उसको सेट कर देंगे, राइट। फिर अगेन सेम प्रोसीजर कि मुझे ये जो इमेज है इसको छोटी करके इसमें रखना है, राइट। एंड तीसरा वॉलपेपर आएगा फिर, पर इसमें नहीं, ये फ्रेम ऑटोमेटिकली चेंज हो जा रही है, ये देखो, सो इस अकॉर्डिंग मैं सेट कर लेता हूँ अपने wallpapers, right. And the fourth one and last last one कि जो हमारे फिफ्थ फ्रेम है उसको हम बड़ी कर लेंगे और इमेजेस के साथ उसको सेट कर देंगे। Let suppose eight twelve, eight twelve point five, okay now it's good, right. So ये हमारी इमेजेस सेट हो गई। सॉरी, इसको हमें ये नहीं करना था, इसके जो बाजू वाला ये वॉलपेपर है उसको हमें सेट करना था। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे ड्रैग में फोर्थ वन रखा है, नॉट की फिफ्थ वन, राइट। सो ये हमारी इमेज हो गई, done. Now coming to the main point is prototype. जैसे हम प्रोटोटाइप पे सिलेक्ट करते हैं, we have to press V first, then we can just drag an arrow to the second. Now हमें क्या करना है, जो भी हम स्क्रीन्स में छोटी छोटे वॉल पे सॉरी जो भी हम स्क्रीन्स में छोटे वॉलपेपर दिखा रहे हैं उसमें हमें ड्रैग करवाना है। क्यों? क्योंकि जैसे ही मैं ड्रैग करवाऊंगा वो पूरा का पूरा एक स्लाइडर आ जाएगा, फिर जैसे ही क्लिक करवाऊंगा वो पॉप आउट हो जाएगा, पॉप इन हो जाएगा, राइट, जो भी आपका है। Now to second to third I will put on tap, and in each and every prototype we have to put smart animate, right. So no issues about it. और मैंने यहाँ पे थर्ड से फोर्थ में ड्रैग करवा दिया फिर से smart animate everywhere, and the last one is on tap but smart animate, right. So जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा ड्रैग होके, सॉरी जैसे यहाँ पे ड्रैग करूँगा ये आ जाएगा, उसके बाद क्लिक करूँगा तो पॉप इन हो जाएगा, मतलब पूरा वॉलपेपर सेट हो जाएगा। फिर से ड्रैग करूँगा ये आ जाएगा, फिर से पॉप इन हो जाएगा क्लिक कर, करूँगा तो, right. So let's play it, right. अभी आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैं इसको ड्रैग करवाऊंगा ये देखिए सिंपली वो चेंज हो जा रहा है, और जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा वो सेट हो जा रहा है। Simple, again drag, again click करूंगा सो वो अगेन चेंज होता जाएगा। Drag click, drag click, drag click. So आज हमने देखा कि हम figma में कैसे कैरोजल्स को इजीली एनिमेट करवा सकते हैं। So if you really like this content then please subscribe to my channel. Thank you very much.